किसान भाईयों नमस्कार आपका हमारे यूट्यूब चेनल मंडि भाव में स्वागते तो किसान भाईयों आज के इस शीडियों में हम बात करेंगे कि 2020 के अंदर आपको लासुन में कितना भाव देंगने को मिलेगा और दोस्तो साथ में हम ऐसे भी बात करेंगे कि 2019 के अंदर आपको जो भाव मिला था लासुन में बड़ से बड़ चड़ कर 20 साल का रिकोर्ड तोड़ा है लासुन ने उतना भाव कि आपको 2020 के अंदर मिलने की संभाव नहीं लग रही है तो दोस्तो सब कुछ हम इस यूडिय लेसन बताने वाले है दोस्तो आप हमारे वीडियो पूरा देखे और दोस्तो अभी तक आपने हमारे चेनल को सस्क्राइब ने किया है तो सस्क्राब कर दीजिए और उसके पास के कंटी के निसान पर आप अविश्य बटन दबा दीजिए ताक कि आपको हमारे आने वाले व बढ़ीया देखने को मिलेंगे क्योंकि दोस्तो 2020 के अंदर लासुन की बहुत ही ज़धा हुई वत पादन भी ज़धा हुआ तो दोस्तो यह कारण तो यह करता है कि आपको लासून में तेजी कम देखने को मिलेगी लेकि इनके मुताबिक भी बहुत सही है पर लसुन में तेजी का कम कारण मन रहा है लेकिन तेजी आने के भी बहुत अधिक कारण मन रही है तो दोस्तों अगर हम लसुन की इसा हो रहा है कि जो अपने भारती किसान भाई लोगे वो लसुन को अपने खेस से निकल कर डिरेक्ट मंटिवा तक ले जा रहे हैं जिससे कि वहां हवको का जद्दा होने की वज़े से लसुन में आपको तोड़ी की रावर डेंगने का मिल रही है दोस्तों जैसे जैसे अब जगा नहीं होती हैं तो फिर अपने लसुन को मंडियों थक ले जाते हैं तो अभी वही जो किसान भाई लोग हैं जिने ज्यादा पैसों की जुरुआ थे वह जिनके पास स्टोक करने की जगा नहीं है वे ही किसान भाई लोग लसुन को मंडियों थक ले जा रहे हैं तो दो दोस्तों ऐसा हो चुका है तो लसुन का इस्टो कम बच्चे हैं बच्चे हैं ऐसा नहीं कह सकते हैं हम नाम मातर के बच्चे हैं लेकिन लगबग आद्धा की आसपास मंडियों में पहुंच चुका है और अद्धा लसुन की आसपास वेपारियों ने और किसान भाईयों ने इस्टो कर रखा है और दोस्तों अगर हम 2020 के अंदर बात करते हैं कि निस्क में जो बाव मिला था उतना 2020 के अंदर मिल सकता है तो दोस्तों मिल सकता है 2020 के अंदर जनवरी मैने में बाव बढ़ा ही दगने को मिला था फरन्तों उसके बाद में वो तो पुराने पसल थी बाद म नहीं फसल आई तो नहीं फसल में अभी तक तो पाऊ नहीं मिला लेकिन आगे आने वाले समयों में फाऊ मिल सकता है क्योंकि दोस्तों इनका प्रमुक कारण है चीन में आया नियात बन कर दिया है क्या है क्योंकि दोस्तों ऐसे बहुत सी बिमारिया हर साल अपने भारत में या लेकिन अधिक मात्रा में वो चीन में अभी मुझूद है और चीन के लोगों की बहुत सारे लोगों की मरती हो गई है इसके कारण में वहां किसी भी वस्तो फसल अनाच लसुन सभी पर पूर्ण रूप से पर्तिमन या रोग लगा दिया है जिससे के दोस्तों वहां का माल कौ प्रोसिदेश मने गई हैं वहां लसुन का उत्पादन कम होता है और उनको लसुन की बहुत नहीं अधिक मात्रा में जुर्ण पढ़ती है तो दोस्तों वह चीन से लसुन का आयाद करते थे लेकिन अभी चीन में किसी भी वस्तो फसल पर पूर्ण रूप से पर्तिमन लगा रखा है आयाद नियाद पर तो दोस्तों अगर उनको जुरुत पढ़ेगी तो वह भारत से आयाद करवाएंगे भारत नियाद करेगा तो आपके लसुन बाव बनने के संभाव नहीं लग रहे हैं यसा मनना चाह रहे हैं कि 2019 में जिन्दा पाव मिला था उपना बावी आप को 2020 के अंदर मिल सकता है तो दोस्तों आई हूप आपको यह जान करें कैसी लगी अगर अच्छी लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना हम मिलते हैं अगले वीडियो में जे जमान जे किसान